बॉलिवुड के नए सुपरस्टार कार्थिक आरेन अपने फिल्म घूल भुलया तू को बॉक्स ओफिस पर मिली शांदार सफलता के चलते हर दिल पर छाय हुए हैं लेकिन अब वो अपनी आगामी फिल्म शहजादा को लेकर सुर्खियां बटोर रहे हैं इन दिनों वो अपनी फिल्म शहजादा के सिल्सले में हर्याना गए हुए हैं जहां से उनको एक वीडियो इंटरनेट पर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में वो फैंस की भीड से घिरे हुए दिख रहे हैं कार्थिक आरेन की इस वीडियो को पैपराजी फोटोग्राफर ने अपने ओफिशल इंस्टाग्राम फैंडल पर शेयर किया वीडियो में देखा जा सकता है कि अपने सूपरस्टार को देखने के बाद फैंस में उनके साथ सेल्फी लेने की होड लग जाती है इस सब के बीच अभीनिता चलते हुए अपनी कार की ओर जाते हुए दिख रहे हैं और अंत में अपनी कार में बैठकर वहां से निकल जाते हैं हाली में मीकस ने शेहजादा की रिलीस डेट में बदलाव करते हुए आगे बढ़ा दिया है फिल्म की नई रिलीस डेट के बारे में जानकारी खुद अभीनिता कार्तिक आर्यन ने देटी कार्तिक आर्यन की ये फिल्म अगले साल 10 फरवरी 2023 को सिनेमा घरों में रिलीस होगी ये फिल्म साउथ की सुपरस्टार अलू अर्जून और पूजा हिंगडे की तेल्गु फिल्म अला बैकुल्ट पुरिलम की रिमेक है बता दे के फिल्म पहले कार्तिक आर्यन और केर्ति सनौन की ये फिल्म 4 नवंबर को सिनेमा घरों में दस्तक देने वाली थी लेकिन अब फिल्म की रिलीज देट को आगे बढ़ा दिया गया है अब अब मुंबाई के लिए निदेश ठाकुर की रिपोर्ट